हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे आज हम सीखने वाले हैं पांच नए वर्ड जो आपके काम आने वाले हैं आपकी डेली लाइफ में देखो मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूँ लर्निंग का कोई भी शोटकट नहीं होता इसलिए hopeless ना हुआ करे थोड़ा थोड़ा सीखे एक दिन आपकी इंग्लिश बहुत परफेक्ट हो जाएगी Sway means influence परभाव होना You are easily sweared by other people आप दूसरे लोगों से आसानी से बहक जाते हो यानि कि आप कहना चाहते हो कि आप बहुत जल्दी बहकावे में आ जाते हैं दूसरे लोगों की बातों पर बहुत जल्दी आप विश्वास कर लेते हो तो आप इस sentence को वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं Regist इसका मतलब होता है विरोध आपत्ती I couldn't regist it मैं इसका विरोध नहीं कर सका Allegation यानि कि आरोप लगाना किसी को जूटा बलेम करना He put false allegations over me उसने मुझ पर जूटे आरोप लगाए Havoc इसका मतलब होता है बिगाड़ना विनाश करना Junk food can cause havoc on your health Junk food आपके स्वास्थे के विनाश का कारण हो सकते हैं हमारी आज की वीडियो का last word है Unforgiving आच हमासील यानि कि जिसे माफ ना किया जा सके She has unforgiving nature उसका माफ ना करने वाला nature है यानि कि अगर वो किसी को जिल्दी से माफ नहीं करती तो friends यह थी हमारी आज की वीडियो I hope आपको पसंद आई हूँ झाल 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 झाल